Hello everyone, key2blogging में आप सभी का स्वागत है और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने ब्लॉगर वेबसाइट पे एक कुकी कंसेंट पॉपअप कैसे लगा सकते हैं। तो कुकी कंसेंट पॉपअप क्या करता है, आपके यूज़र को इन्फॉर्म करता है कि आपके वेबसाइट में कुकीज़ यूज हो रहा है। तो ये आपको कंप्लायंस करता है जो रेगुलेशन है, general data protection regulation GDPR और जैसे कैलिफोर्निया कंज्यूमर प्राइवेसी एक्ट। अगर आप इसको आप कंप्लायंस करना चाहते हैं तो आप एक कुकी कंसेंट पॉपअप अपने वेबसाइट में लगा सकते हैं। तो इसको कैसे लगाएंगे मैं पूरा स्टेप्स आपको बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए देखते हैं कि ये एक्चुअली कैसे दिखता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कुकी कंसेंट पॉपअप दिख रहा है। अगर मैं इसको मोबाइल पे ओपन करूँगा तो ये इस तरह का दिखेगा। तो ये एक fully responsive cookie consent popup है जिसको आप अपने ब्लॉगर वेबसाइट पर इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये आपका जो पेज स्पीड है उसको भी इफेक्ट नहीं करेगा क्योंकि यहाँ पे हमने यूज किया है एस बी जी आइकन्स और पूरा H T M L C S S N JavaScript से बना है। तो अगर एक बार क्लिक हो गया तो ये फिर से कोई भी पेजेस पे ओपन नहीं होगा थर्टी डेज तक। थर्टी डेज के बाद फिर से वो कुकी कंसेंट पॉपअप आपके वेबसाइट में शो करेगा वही यूज़र के लिए। तो चलिए देखते हैं कि आप इसको कैसे अपने ब्लॉगर वेबसाइट पे लगा सकते हैं। तो मैं आपको बताऊंगा कि वो जो कुकी कंसेंट पॉपअप है वो इस, इस वेबसाइट पे कैसे लगाएंगे। तो सबसे पहले हमको एक कोड कॉपी करना होगा। तो मैं ये पेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो आपको बस ये कोड को पूरा कॉपी करना है। तो मैं यहाँ पे पूरा कोड को कॉपी कर देता हूँ। उसके बाद आपको ब्लॉगर डैशबोर्ड पे जाना है। उसके बाद आपको थीम पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको एडिट एच टी एम एल पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है, पूरा एंड में आपका जो थीम कोड है पूरा एंड में स्क्रॉल करना है। एंड उसके बाद आपको मिलेगा क्लोजिंग बॉडी टैग जो कि सेकंड लास्ट लाइन होता है ज़्यादातर। तो मैं इसको क्या करूँगा, जस्ट अबोव में पेस्ट कर दूंगा। उसके बाद मैं सेव कर दूंगा। आपका काम डन हो गया है। वो जो कुकी कंसेंट पॉपअप है वो आपके ब्लॉगर वेबसाइट में ऐड हो जाएगा। ये इतना सिंपल है। तो मैं क्या करूँगा, उसको बैक करता हूँ। उसके बाद वो वेबसाइट में जाके एक बार रिफ्रेश करता हूँ एंड आप देख सकते हैं जो कुकी कंसेंट पॉपअप है वो ऐड हो गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो चार्ट ऑन व्हाट्सएप है वो उसके ऊपर शो कर रहा है। अगर आप चाहते हैं कि जो कुकी कंसेंट पॉपअप है वो जो व्हाट्सएप चार्ट बटन के ऊपर शो हो तो आपको जो सी एस एस कोड में कुछ चेंजेस करना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा इंस्पेक्ट एलिमेंट पे एंड यहाँ पे आपको कुकीज़ रो पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको एक सेटिंग्स मिलेगा जी इंडेक्स। तो इसका वैल्यू 990 है, तो मैं इसको चेंज करके डाल देता हूँ 150 एंड आप देख सकते हैं 1050 एंड आप देख सकते हैं जो कुकी कंसेंट पॉपअप है इसके ऊपर शो कर रहा है। तो कोई भी एलिमेंट अगर इसके नीचे ओवरलैप कर रहा है तो आप उसका जो जी इंडेक्स वैल्यू है वो इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं अपने हिसाब से। एंड ये क्या कर रहा है, बाय डिफ़ॉल्ट राइट साइड में शो हो रहा है। तो अगर आपको इसको लेफ्ट साइड में शो करना है तो आप इसको भी कर सकते हैं।
तो मैं इसको थोड़ा इंक्रीज कर देता हूँ। अगर आप चाहते हैं कि cookie consent popup left side में शो हो तो आपको राइट जीरो पिक्सल के जगह आपको लेफ्ट जीरो पिक्सल करना है। इससे क्या होगा, ये लेफ्ट साइड में शो होगा। तो इस तरह से आप ये कुकी कंसेंट पॉपअप में मॉडिफाई कर सकते हैं। तो मैं क्या करूँगा, ये सारे चेंजेस को अपने थीम कोड में से चेंज कर दूंगा। तो मैं यहाँ पे एडिट एच टी एम एल पे क्लिक करूँगा, उसके बाद मैं स्क्रॉल डाउन करूँगा और यहाँ पे आपको मिल जाएगा जो सी एस एस कोड। तो यहाँ पे जो कुकी बॉक्स है उसके अंदर आपको मिलेगा जी इंडेक्स। तो मैं इसका जी इंडेक्स थोड़ा इंक्रीज कर देता हूँ, टेन थाउजेंड फिफ्टी कर देता हूँ। एंड उसके बाद जो राइट जीरो पिक्सल है उसको मैं लेफ्ट जीरो पिक्सल में चेंज कर दूंगा। उसके बाद मैं सेव कर दूंगा। तो जा जो चेंजेस हमने फ्रंट एंड पे किया था वो बैक एंड पे ऐड हो जाएगा। उसके बाद आप पेज रिफ्रेश करेंगे भी तो वो चेंजेस सेव रहेगा। तो मैं इसको एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ एंड आप देख सकते हैं जो कुकी कंसेंट पॉपअप है वो लेफ्ट साइड में शो हो रहा है और वो बढ़िया दिख रहा है। तो मैं इसको इंस्पेक्ट एलिमेंट पे क्लिक करता हूँ थोड़ा और इसको मैं चेंज कर देता हूँ आईफोन एस ई पे। आप देख सकते हैं आईफोन एस ई पे ये इस तरह का दिखेगा। और यहाँ पे मैं चेंज करता हूँ आईफोन एक्स आर, तो आप देख सकते हैं ये इस तरह का दिख रहा है। अगर आप इसका कंटेनर का विड्थ इंक्रीज करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं आप। यहाँ पे कुकी बॉक्स को सिलेक्ट करेंगे और इसका जो विड्थ है नाइन्टी परसेंट है और इसका हाइट है वो हंड्रेड पिक्सल है। तो इसका हाइट अगर इंक्रीज़ करना चाहते हैं जैसे आप यहाँ पे वन ट्वेंटी पिक्सल कर सकते हैं या यहाँ पे वन फिफ्टी पिक्सल कर सकते हैं, तो इसका हाइट ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट हंड्रेड पिक्सल हमने रखा है। इसका बैकग्राउंड कलर भी आप चाहें तो चेंज कर सकते हैं इस तरह से। यहाँ पे आप pink colour, light pink colour लगा सकते हैं जैसे इस तरह से। एंड यहाँ पे इसका बॉक्स शैडो इफेक्ट और बाकी सारा वैल्यू आप सी एस एस से हैंडल कर सकते हैं। तो मैं क्या करूँगा, इसको एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ। तो आपको पता चल गया होगा कि आप अपने ब्लॉगर वेबसाइट पे कुकी कंसेंट पॉपअप कैसे लगा सकते हैं। और ये एक बार एक्सेप्ट हो जाने के बाद वो बार बार वो शो नहीं होगा। आप देख सकते हैं कोई भी दूसरा पेज को विजिट करेंगे तो आपका जो कुकी कंसेंट पॉपअप शो नहीं होगा। बट वही सेम लिंक को मैं अगर इनकॉग्निटो मोड पे ओपन करूँगा तो कुकी कंसेंट पॉपअप फिर से शो होने लगेगा। एंड आप देख सकते हैं जो कुकी कंसेंट पॉपअप है वो शो कर रहा है। तो वंस एक्सेप्ट करने के बाद वो थर्टी डेज के तक वो जो कुकीज है अपने ब्राउज़र पे सेव हो जाएगा और फिर से ये ब्राउज़र पे बार बार शो नहीं होगा। तो आप इस तरह से एक कुकी कंसेंट पॉपअप अपने ब्लॉगर वेबसाइट पे लगा सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और ये जो आर्टिकल का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जहाँ से आप कोड को कॉपी करके अपने ब्लॉगर वेबसाइट पर डाल सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.